नमस्कार, Market Samvad में आपका स्वागत है। अनलॉक में दौड़ रही झांसी अब कोरोना के कहर से धीरे धीरे दूर होती जा रही है। कोरोना के मरीजों की मिलने का संख्या लगातार गिर रही है। हालाँकि मरीजों का आंकड़ा 50 के आसपास बना हुआ है, कभी 50 होता है, कभी 50 से कम होता है। आज कोरोना के मरीजों का जो आंकड़ा है वह 52 रहा है, यानी बावन कोरोना मरीज पाए गए हैं। आज झांसी में 1716 सैंपलों की जाँच की गई, इसके बाद बावन कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं। इस प्रकार झांसी में अब टोटल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या 509 है, जबकि संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 2613 है। रिकवरी रेट भी लगातार बढ़ रहा है। आज रिकवरी रेट बढ़कर 77.57 हो गया है, यानी रिकवरी रेट बढ़ने से कोरोना मरीजों की संख्या में लगातार कमी आ रही है। आज 45 मरीज ठीक हुए हैं, यानी लगभग 1920 के करीब मरीज ठीक हो चुके हैं। एक दुखद पहलू यह है कि मरने वालों का आंकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है। आज दो लोगों की मौत हुई है, जिससे मरने वालों की संख्या बढ़कर 77 हो गई है। इधर प्रशासन ने जिस प्रकार से तैयारियां की, उसके बाद जो कोरोना पर कंट्रोल हुआ है, उसके अलावा होम आइसोलेशन की जो सुविधा दी गई है, उसको देखते हुए भी मरीजों को होम आइसोलेट किया जा रहा है। अब तक झांसी में 107 मरीज होम आइसोलेट हैं। आज 17 लोगों को होम आइसोलेशन के लिए भेजा गया है। यानी अब झांसी में कोरोना मरीजों की संख्या कंट्रोल में कही जा सकती है। लगातार प्रशासन के प्रयास और लोगों की जागरूकता का नतीजा है कि कोरोना के मरीजों की संख्या अब कंट्रोल में आ रही है, लेकिन हमारी सजगता, जागरूकता कहीं अधिक बढ़ जाती है। आज झांसी में जो कोतवाली थाना क्षेत्र में बाजार लगता है, उसमें व्यापारियों ने जो डिमांड की है बाजार खोलने के लिए, उसको लेकर प्रशासन ने एक शर्त रखी है कि शपथ पत्र दीजिए ताकि बाजार खोलने को लेकर जो गाइडलाइन है वह आप लोग तय करें। व्यापारी ने उसको लेकर पहल शुरू कर दी है और व्यापारी आपस में शपथ पत्र भरकर प्रशासन को सौंप रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि हम सोमवार से बाजार खोलेंगे और नियमों का पालन करेंगे। अब यह देखना बड़ा दिलचस्प होगा क्योंकि प्रशासन एक हफ्ते तक बाजार की निगरानी करेगा। यदि प्रशासन को लगेगा कि गाइडलाइंस का पालन नहीं हो रहा है तो वह दोबारा बाजार को बंद कर सकता है। इधर Market Samvad आपसे लगातार अपील करता रहा है और कर रहा है कि आप लोग कोरोना को हल्के में ना लें। मरीजों का आंकड़ा भले ही कम हो, लेकिन जागरूकता में किसी प्रकार से कमी नहीं आनी चाहिए। हमने आपसे पहले भी अपील की और फिर अपील कर रहे हैं, लगातार अपील करते जा रहे हैं कि आप लोग नियमित रूप से मास्क लगाएं, सैनिटाइज करें और सुरक्षित रहें।
Market Samvad आपको फिर एक मौका दे रहा है। यदि आप अपने किसी प्रकार के अनुभव साझा करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें अपने बारे में लिखें, अपना नंबर सहित लिखें। हम आपसे डायरेक्ट बात करेंगे, आपसे मुलाकात करेंगे, आपके अनुभवों को जानेंगे, आपके कोरोना काल के अनुभव साझा करेंगे। इसके लिए आप ज़रूरी है कि आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपने फ़ोन नंबर सहित हमें जानकारी दें। धन्यवाद। Market Samvad की रिपोर्ट, झांसी।
प्याज वाली बना दो। जल्दी लिस्ट बना लेना कि बस याददाश्त हो जाए कल से कर दो। ये रख दो डब्बा।